हेलो जनता, आपके लिए एक तरोताज़ा खबर है। क्या खबर है? आज कलकत्ता के मानिकतल्ला कंस्टिट्यूएंसी और बहुत सारे जगहों पे बाय इलेक्शंस चल रहे हैं, एमएलए का इलेक्शंस है, क्योंकि एमएलए का जो पद है इस कंस्टिट्यूएंसी का वो खाली है। मानिकतल्ला कंस्टिट्यूएंसी का इसलिए खाली है क्योंकि 2022 में यहाँ के जो एमएलए थे साधन पांडे, उनका देहांत हो गया था, इसलिए तब से ये सीट खाली थी और अभी इलेक्शंस कराए जा रहे हैं। तो आ, मैं हाई कोर्ट में काम करता हूँ, कलकत्ता हाई कोर्ट में काम करता हूँ, तो मैं अपना काम फटाफट ख़त्म किया और सोचा कि चलो एक नागरिक के अनुसार मैं फटाफट वोट डाल देता हूँ। तो मैं जब तक पहुँचा पाँच पाँच बजे अपना काम ख़त्म करके पहुँचा और पोलिंग बूथ पे सोचा कि चलो वोट दे देते हैं। मेरे पास कोई स्लिप नहीं आया था क्योंकि मेरे मैंने स्लिप कलेक्ट नहीं किया था। तो अब जब मैं वोट डालने पहुँचता हूँ तो पहले मुझे कहा जाता है कि जाओ स्लिप लेके आओ। तो जो पोलिंग बूथ के अंदर जो पार्टी के वर्कर्स बैठे होते हैं उन्होंने कहा कि भैया जाओ लेके आओ। तो जब मैं लाने के लिए बाहर निकला, वहाँ पे बोला कि ना नहीं मिलेगा, हो चुका है, इस वक्त कोई टाइम होता है साढ़े पाँच बजे वोट डालने का, नहीं है। तो फिर मैंने लिस्ट देखा और पता चला कि हाँ मेरा ये नंबर है और उसने बताया कि तुम्हारा वोट हो चुका है और ये है वो निशानी कि मेरा वोट नहीं हुआ है और मैंने कोई वोट डाला नहीं है और बाकायदा उस पर मार्क कर दिया गया है, वोट डाल दिया गया है। तो अब मुझे समझाया जा रहा है ये कि तुम्हारा वोट कोई और डाल के चला गया तो तुम किसी और का वोट डाल के चले जाओ। तो मैं प्रिसाइडिंग ऑफिसर से कह रहा हूँ कि भैया मैं अपना वोट खुद डालूंगा और अपने नंबर पे डालूंगा। अगर ये वीडियो शायद election commission, state election commission और जो भी कंसर्न्ड ऑफिसर्स हैं उनके तक पहुँचे तो अपना नंबर ज़रूर बताऊंगा। ठीक, अभी जब मैंने प्रिसाइडिंग ऑफिसर से कहा कि लाओ पेन, मैं कंप्लेन करूंगा कि मुझे अपना वोट डालने नहीं मिला, तो प्रिसाइडिंग ऑफिसर और बाकी जो ऑफिसर्स थे वो कहने लगे कि देखिए सर, आप तो यहाँ से चले जाएंगे, हमें यहाँ से बच के घर जाना है, हम दूर दूर से आए हैं, कृपया हमारे लिए समस्या ना खड़े कीजिए। तो मैंने कहा कि देखो भैया, तो तुमने वोट क्यों लिया? जब मैं आया नहीं हूँ तो मेरा फ़ोटो तो तुम देख पा रहे हो, और तो वोट क्यों लिया? एक समय था तो मैंने कंप्लेन भले ही ना किया, उनका चेहरा देखते हुए और पार्टी वर्कर के प्रेशर्स की वजह से, जिसने ऐसा प्रेशर किया है, ऐसा पैनिक बना के रखा है कि बेचारे जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स हैं, जो लोग आए हैं काम करने, वो डर के सहम के जहां जो कहा जा रहा है वो कर रहे हैं, और सीआरपीएफ जो है वो बाहर खड़ी है, लेकिन कोई अपोजिट दल का वहाँ एक भी आदमी नहीं था।
तो कोई अपोज अपोज करने वाला कोई है ही नहीं। तो ये जिस हिसाब से आप जीत रहे हैं, है ना, जिस हिसाब से आप जीतना चाहते हैं, हाय, मुझे पहले लगता था कि बिहार के लोग बेवकूफ़ हैं, क्योंकि हमें इसीलिए बिहारी कहा जा रहा था क्योंकि हम अनपढ़ थे, हम अनकल्चर्ड थे। अनपढ़ तो नहीं थे, अनकल्चर्ड थे, कोट एंड कोट। क्यों? क्योंकि हम उतने सभ्य नहीं थे, हम उतने आगे नहीं थे, हमें मतलब हमारे यहाँ झगड़ा होता था, मार होता था, गोली चल जाती थी, और बंगाल के लोग इंटेलेक्चुअल्स कहे जाते थे। आज वही इंटेलेक्चुअल लोग बैठ के किसी एक दल को जिताए जा रहे हैं और जिताए जा रहे हैं। इसके लिए चाहे जो करना पड़े, एक पौआ, एक बियर, एक दारू, एक बिरयानी, इसके लिए चाहे जो करना पड़े। कृपया आप बिहारियों को बिहारी शब्द से संबोधित करना बंद करें, क्योंकि मतलब जिस रूप में आप डिमीन करते हैं वो मत करें, वो अब आपके लिए लागू होगा। कुछ दिन में लोग कहेंगे कहेंगे कि देखो ऐसा बंगालियों की तरह मत करो, ऐसा लोग कहेंगे कि बंगाल में ऐसा होता है, ऐसा लोग कहेंगे, क्योंकि लोग जिन्हें आप अनकल्चर्ड कह रहे थे वो सीख रहे हैं, उनके यहाँ हत्याएं कम हो रही हैं, रेट कम हो रहे हैं, और आप निष्पक्ष हैं। आप कहते हैं कि आप बहुमत की सरकार है, तो सोचिए कि आपने जो ये पिछले लोकसभा में जो सीटें जीते हैं वो किस भरोसे जीता है। ऐसे कितने लोग न जाने बाहर खड़े थे जो वोट डालने जाते थे, जा रहे थे, लेकिन प्रिसाइडिंग ऑफिसर अब कह रहा था कि अब हो चुका है, एबार आर कोरुन ना, एबार केउ चले आसबे। धन्यवाद। अगर ये वीडियो election commission तक पहुंचा तो मैं अपना नंबर और एक्सपीरियंस जरूर शेयर करूंगा। धन्यवाद।